देखे लाइन फोर जॉब घोटाली की आच अब लालू यादव की परिवार को महसूस हो रही है पहली बार इदी ने अपनी कारवाई और आक्शन की डीटेल जारी करी है इन्फोस्मेंट डारेक्ट्वेट का कहना है कि ये घोटालाग छे सो करोर का है इदी ने नौकरी के बदले जमीन घोटाली को लिकर 24 जगों पर छापे मारी की थी इसमें तेजेस्वी यादव के साथ लालू यादव की बेटियों के घर भी जास्ती पहुँची थी अब इदी ने पूरी जाच और छापे मारी का ब्यारा दिया है इदी ने बताया प्लाट और 250 करोड रुपे का लेंदेन हुआ जांसे पता चला है पटना और इसके असपास अवैद रूप से जमीने लालू परिवार ने रेलवे में नौकरी के नाम पर ली थी इदी की जाच में ये भी पता चला है कि जमीन के चार टोकणों को लालू यदव के परिवार ने सिर्फ साड़े साथ लाख रुपे में खरीदा था और इनी जमीनों को आरट जेडी के पूर्व एमेल ले अबु दोजाना को साड़े तीन करोड रुपे में बेचा गया अब वहाँ पहला रही है आरोपों में कोई सच्चाई नहीं है प्यार के डिप्टी सीम तेजस्वी आदव ने अपने परिवार के उपर 600 करोड के घोटाले के आरोपों पर सफाई देते हुए चूट किया है याद करिये 2017 में भी कतित 8000 करोड का लिंदेन, 1000 करोड के मौल, सैंक्रो संपत्या अभी चद महीने पहले गुरुगराम में अर्बों का वाइट लेंड कंपनी का अर्बन क्यूब मौल भी मिला था भाजपाई अब कतित 600 करोड का नया हिसाब लाने से पहले अपने सूत्रों को पुराने का हिसाब दे देते तेजस्वी ने ट्वीट वाला वार किया तो महीं E.D. के बाद C.B.I. भी पूस्ताच के लिए तेजस्वी के घर पहुँची C.B.I. ने तेजस्वी को समन भेजा लेकिन तेजस्वी हाज़िन नहीं हुए C.B.I. के दो अधिकारी कल तेजस्वी के घर भी पहुँचे थे लेकिन तेजस्वी घर नहीं मिले E.D. C.B.I. की कारवाई पर अब सियासी संग्राम जारी है क्या मजबूर है मेरी बताईए मैं अभी आपको बताती हूँ मैं अभी आपको बताती हूँ के मैंने जोगिंदर जी इनकी तरह आप भी देखें अपने फेवरेट डिबेट को रिपीट कर और डाउनलोड कीजिए ABP लाइब अप अपने स्मार्ट टीवी पर ABP News आपको रखे आगे